नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया टीवी में हूँ पेनाज और ग्राउंड रिपोर्ट लेकर आए हैं आज हम उस बड़े सवाल की जिससे मायनगरी मुंबई का हर बाशंदा जो है वो जूंज रहा होता है कि आखिर बार बार देश की आर्थक राजधानी मायनगरी मुं मुंबई एक बार फिर पानी पानी हुई अंधेहरी सब्वे वेस्टर एक्सप्रिस पे आप कुला विले पारले किंग सरकल यह तमाम वो नाम है जिसमें आपको हमेशा जब भी मुंबई में बारिश होगी सबसे पहले खबर यह आएगी कि यह सब्वे जो हैं वो इस वक्त पानी से लबलब भरे हुएं दरसल मुंबई हर बार वार बारीश होती है मुंबई में मौनसून जं कर आता है तो क्या मुंबई का यह प्राय बन गया है कि हर बार जब जब बारश होगी तब तब मुंबई ऐसे ही डूबेगी कि असका कोव' समाधान नहीं है हर बार दाव 40-50 mm बारिष है उतना ही जेल सकती है अगर उससे कहीं ज्यादा बारिष हो जाती है तो फिर मॉम्बई दूबेगी ही, मॉम्बई में वाटर लॉगिंग होगी ही आखर मॉम्बई के ॹरूबने का कारण क्या है लापरबाही है, बिनेच का सिस्टम है या फिर मुंबई जिस तरह से बनी हुई है, मुंबई की जो भॉगलिक सिती है, जिस तरह से कई छोटे-छोटे दीप को मिलाकर मुंबई बनी हुई है, उसमें सिर्फ समंदर का हाइटाइड ही परिशानी का समथ नहीं है, बलकि आपको बता दें कि इस मुंबई के अंदर च इस तरह से पवई लेक जो है ओवरफ्लो हो रही है, बनाया तो गया था, इसे मुंबई कर्स को और ज्यादा खुबसूरत एक अच्छा हैंगाउट जोन देने के लिए, लेकिन किस तरह से बारिश के कारण पवई लेक ही नहीं, पूरी की पूरी मुंबई ऐसा लग रहा है कि एक चलती फरती जो है वो लेक में तबदील हो गई है, मुंबई कम ये वेनेस शेहर जो है वो ज्यादा नजर आ रहा है, पूरा मुंबई शेहर जील जैसा बना हुआ है, सुबह करीब चार बच कर 45 मिनट पर लेक ने ओवरफ्लो करना शुरू कर दिया था, लेक की छमता 45 लेटर पानी रोकने की है, लेकिन 6 घंटे हुई मुसलाधार बारिश से लेक के शमता कम पड़ गई है, तो पानी ओवरफ्लो को रहा है, लेकिन जैसे हम लगातार आप से कह रहे हैं, कि सवाल योटता है लोगों के जहन में, कि बार बार मुंबई शेहर जो है, वो डूप आपको समझाते हैं कि कितनी गलती सरकार की है, कितनी गलती मुंबई के जो सबसे, यह शायद अभी हम आपको दिखाएंगे कि मुंबई की क्या कुछ सिती है, उसके बारे में भी बताएंगे, लेकिन मुंबई की स्तिती क्या है, दरसल भौगॉलिक तरीके से देखिए, तो की तरफ है, तलहटी में है, तो जाहिर सी बात है, जब आप एक उंचे-नीचे क्रीक तरह के स्ट्रक्चर पे साथ छोटे-छोटे द्वीपों से मिलकर बना हुआ शेहर होंगे, तो वहां पर क्या होगा, चलिए हम आपको मुंबई के भौगवलिक कारण क्या है, क्यों डू मुंबई, तो जब ऐसे ऐसे इस तरह की क्रीक स्ट्रक्चर पने हो है, तो उसमें जो डाउन नीचे जो होगा, जो भी इलाका जो नीचे तलहटी में बना हुआ होगा, तो वहां पर क्या स्थिती होगी, तो वहां पर पानी आके जमता ही है, तो लो लाइंग एरिया जो है, जिसमें अंधेरी सब्वे, मिलान सब्वे, ये तमाम इलाके हैं, वो हर साल इसी तरह से वहां पर वाटर लॉगिंग की समस्या आती ही आती है, मुंबई अरब सागर के किनारे बसा हुआ शेहर है, तो भारी बारिश हो रही है, हाइटाइड है, समंदर में उची लहरे हैं, जलसर बढ़ जाता है, ड्रिनेज के गेटवे बंद हो जाते हैं, समंदर का पानी शेहर में गुसता है, ड्रिनेज सिस्टम री स्टार्ट करने का टाइम लगता है, और इसलिए मुंबई जो है, वो एक तरह से जील बन जाती है, क्योंकि अगर आप बारिश हो रही है, हाइ का पूरा कुलाप्स हो जाता है, 100 साल पुराने इस ड्रिनेज सिस्टम को री स्टार्ट करने में 6 घंटे का वक्त लगता है, मतलब कम से कम 6 घंटे मुंबई यूहीं वाटर लॉगन की समस्या से बेहाल रहती है, हाला कि इस ड्रिनेज सिस्टम को दुरुस्त करने के लिए लगातार काम और कोशिशें जो हैं जारी थी, का जारता जियापान से क्योटो की तर्च पे एक अंडर ग्राउंड डिनेज सिस्टम जो है उसको डवलप किया जाएगा, लेकिन इस बातें जो हैं अहलानों में और कागसों में ही नजर आती हैं, अभी तक सिती जो है, जसकी बता दें कि ये चारों नदिय, मीची नदी की बात करें, तो इसने एक तरह से मुंबई के काफी बड़े हिस्से को घेरा हुआ है, और इसके पास रिवर बैड नहीं है, जैसे ही ओवर फ्लो होता है, तो मुंबई की जो ट्रोपोग्राफी है, यानि कि इसका दूपों की त है, मालाबार हिल साइट पे है, तो उससे जो पानी बहकर आएगा, वो नीचे आएगा, और जाहिर से बात है, वाटर लॉग होगा ही होगा, तो एक दिक्कत तो वो भी आती है, दूसरा इसका चार नदियों से घेरा हुआ होना उसकी बड़ी वज़े बनता है, फिर उसका ब्रेनिट सिस्टम है, जिसको आप बिल्कुल क्लीन शिट नहीं दे सकते हैं, मुंबई के अंदर चार जो बड़े नाले होते हैं, उनकी सफाई कैसे होती है, कितने वक्त पर हुई है, कितने रेगुलर्ली हुई है, ये भी हमेशा एक सवाल बना रहता है, मुंबई की इस मुसीबत का सबब बन गई है, लाइफलाइन की वज़े से, पवई से उदमता के माहिम में समंदर में जाकर ये मिलती है मीठी नदी, और वो जो पूरा का पूरा इलाका है, आसपास में जैसे मैं आपको कहा के घनियाबादी है, संकरी नदी है, जैसे ही ओफ्लो होगी तो क बड़ा कारण बनती है, डिनेट सिस्टम के अलावा भी, किसी शहर में जब मौनसून की मुसलाधार बरसात होती है, तो पानी के बाहर निकलने के लिए डिनेट सिस्टम को सही तरीके से चलाने के लिए वहां के नालों का रोल बहुत एम होता है, लेकिन मुंबई में नाले झालते हैं, जहां पर मलवे से भड़े हुए है, और BMC के एरिए 90 परतिशत काम जो है नालों का साफ हो चुका है, दहसर वाला नाला जो है वो ही साफ हो चुका है, लेकिन इन तमाव नालों को लेकर दावे तो कह रहे हैं, लेकिन अभी तक आपको बदा दें के दहसर वाल के डूबने का कारण बनती हैं ड्रेनज सिस्टम बदलाव की मांग कर रहा है लेकिन इसे दुरुस करने का काम बहुत धीमी रफतार से चल रहा है मुंबई का ड्र मॉनसूर में चोक क्यों हो जाता है आपको यह भी समझाते हैं आपको बता दें कि मुंबई में खुले नाले हैं, 200 किलोमीटर के बंद नाले हैं, 440 किलोमीटर आउट पॉल है, 186 का, 2005 में डिनेट सिस्टम बदलने का ठेका जो है, वो मिला था एक कम्पनी को, कम्पनी ने पानी निकालने के लिए 6 पंपिंग स्टेशन बनाए, लेकिन पं पंपिंग स्टेशन का जब भी इस तरह से ये पूरा का पूरा पानी जब बहेगा, तो उस पानी को पंप करके उन कुओं में चोड़ा जाएगा, और उसके बाद वाटर लॉगिंग जब खतम हो जाएगा, तो फिर वो पानी समंदर में निकाल दिया जाएगा, इस तरह से कुछ आर्टिफिशल वेल जो हैं, वो भी मुंबई के अंदर बनाए गए हैं, मुंबई शहर कितनी बारिश जब सकता है, 100 साल पूरा न उसका डिनेट सिस्टम कितना पानी बाहर निकाल सकता है, ये भी आपको बता दें, क्या है मुंबई के सिती, मुंबई और उपनगर म में फैला हुआ है, ये पूरा का पूरा, चार महीने में औस तन 2000 मिली मीटर बारिश होती है, जून जुलाई में सबसे ज्यादा बारिश होती है, मुंबई के डिनेट सिस्टम सो साल से ज्यादा पुराना है, और आपको बता दें, गंटे में 25 मिली मीटर पानी बारिश को जेल सकता है, लेकिन कहा जाता है, चालीज भी जेल जाता है, लेकिन उस तो उपर जैसे ही लगातार बारिश होगी, तो नतीजा यही होगा, कि समंदर में अगर हाइटाइड आएगा, तो और भी बुरा हो जाएगा नतीजा, तो इसलिए ये डिनी सिस्टम जो है, वो कुल समबादा था, अतुल सिंग की रपोर्ट देखिए. ये जो एक्स्टेंशन है, जो मलाड इस्ट को वेस्ट से जोड़ती है, वो वाला एक्स्टेंशन बंद करके रखा गया है, चुकि पानी ज्यादा भर गया है, इस वज़े से, फिलहाल दूसरे साइट का जो सब्वे है, उसको ओपन कर दिया गया, खोल दिया गया है, क्यों क्योंकि जो लोकल सर्विस है, उस पर भी बारिश का असर हुआ है, गनिमत है कि वेस्टन ट्रैक पर लाइन पर जो ट्रेने हैं, वो दस से पंदरा मिनट लेट से चलें, लेकिन जो सेंटरल लेवे हैं, वो पूरी तरहीके से प्रभावित हुई है, क्योंकि जगे जगे वा मलाड सभवे के सीधे दिखा रहे हैं, कि किस तरीके से एक बाइक भी फसी हुई है, जो यहाँ पर लोकल लोग रहते हैं, उनकी बताई जा रही है, कि रात रवी बार देर रात दो बज़े जो बारिश हुई थी, और जिसकी वज़े से सेफटी वाल जो यहां नाले की थी, वो तूट गई सभवे का, और जिसकी वज़े से पूरा पानी आने की वज़े से वो बाइक भी बहके अंदर चली गई थी, सभवे चुकि बहुत गहरा है, और यहाँ पर जिस समय बारिश हो रही थी, बताय जा रहा है, कि पूरा परिवार इस कार के अंदर सवार होके जा रहा था, लेकिन सेफ्टी वाल तूट जाने की वज़े से नाले का पानी का वेक इतना जादा था, कि पूरी कार को धगेलता हुआ, अंदर लेकर चला गया, लेकिन गरिमत थी कि यह जो आसपास के लोग हैं, रेलवेट ट्रैक के पास रहते हैं, उन लोगों ने उन चारों लोगों को बचा लिया, लेकिन गाड़ी पूरी तरीके से पानी में अंदर चली गई है, और अब पानी जैसे जैसे कम हो रहा है, आपको गाड़ी नजर आ रही है, तो एक स्कूटर भी आपको यहां निकालते हुए लोग नजर आ जाएंगे, और इस तरीके की आफ़त की बारिश इस समय मुंबई में जगे जगे देखने को मिल रही है, समंदर में जहां हाइटाइड की वर्निंग दी गई है, दोपर दो बजे हाइटाइड है, 4.40 मीटर की उची लहरे उठेंगी, तो वहीं दूसरी तरफ कई सारी मुसिबते अभी भी मुंबई पर मन रही है, क्योंकि मौसम विभा का कहना है कि अगले 3-4 घंटों तक भारी बारिश मुंबई में हो सकती है, ऐसे में एतियातन BMC ने जो सरकारी स्कूल है और प्राइवेट स्कूल है, उनको पूरी तरीके से छुट्टी आज के दिन दे दिया गया, तो हाइटाइड आया, उसके हैं, वहाँ पर सबसे ज्यादा दिक्कत आती है, चुट में अंधेरी सब्वे, मिलान सब्वे, सबसे ज्यादा जो है, वो हमेशा मुंबई में एक तरह से मुंबई की बारिश होई नहीं, कि इन सब्वे पर चले जाईए, आपको इसी तस्वीर मिलेंगी, हाला कि मिलान सब अब उतना पानी नहीं भरता है, जितना बीते सालों में भरा करता था, क्योंकि बहाँ पर एक बूस्टर पॉंप जो है, उसकी विवस्ता कर दी गई है, लेकिन फिर भी, अगर जरूत से जादा बारिश हो जाती है, और उसी वक्त हाइट जो है, वो आ जाता है, तो दिक्क राजधानी मुंबई जो है, उसकी क्या सिती होती है, आप खुद देख सकते हैं, राजेश कुमार जब ग्राउंड पर उतरे, तो ग्राउंड रिपोर्ट क्या लेकर आए हैं, वो मिलान सब्वे की, आप खुद देखिए जो ही है, देर रात को आज सवेरे तक बरसाद बहुत जादा मुंबई में थी और यही वज़े हैं, पानी जो है वो भारा हुआ हालाकि बरसाद कुछ देर से बन नहीं, यही वज़े है कि पानी उतरा है, वरना इस सवे को आवाजाही के लिए बंद कर दिया गया था, फिल देटक निकाला जाये गा यहां पर धक्र chant कर अफने कर रहे हैं। के वक्त मुंबाइ का पानी जो है जो सडक और पानी है जो नालों का पानी है और वो lot i इस तरीक पर ईस तरीकिक धृबंब बी चलती है और उस्तेण सबाउबन ट्रैंट के लिच मुग बात करें 15 से बिस्त्र लाइन की प्रेने चल रही है तो फिलाल मुंबाई कर किसी तरीके से इस बारिश से बारिश से आने वाली परिशानियों से जूचते हुए अपने डिस्टिनेशन तक अपने काम तक पहुचने की कोशिश कर रहे हैं सवाल यहां तमाम राज़तिक पार्टियां जो हैं वो इस वक्त पूरा फोकस एलेक्शन पर रख रही हैं मुंबाई की सुद्ध लेने के लिए किसी को नहीं पड़ी है क्योंकि सब अपने अपनी जुगत बर आ रही हैं किंग सर्कल से भी कमोबेश ऐसी तस्वीर आ रही हैं हर बार हर बारिश में आप अंधेरी चब्दे मिलान सब्बे हिंद माता किंग सर्कल यह नाम शायद मुझे लगता है कि मुंबाई कर्स कोई नहीं बलकि देश भर को याद हो गयोंगे क्योंकि हर बर साथ में यही सब् अंटर स्ट्रक्टर डवलप किया जाएगा कि पानी जो है वो सोख लिया जाए तो तमाम तरह की बातें तो जरूर हो रही हैं लेकिन जमीन पर मुंबाई हर साल कभी कम कभी ज्यादा कभी जरूत से ज्यादा यहीं वाटर लॉकिंग की समस्या से परिशान होती हुई दिख पानी चेशन वडाला की बात करें तो वहाँ पर कई जखे ट्रेनों की रफ्तार यह तो धीमी करनी पड़ी या फ़र पानी के उतरने का इंपिजार करना पड़ा है जो लोग लोकल से सफर करते हैं उन्हें ट्रेन से उतर कर जब नोंने देखा कि भई अब ये पानी तो उत कर ट्रैक पर पैदल चलते हुए अपने गंतवे स्थानों तक पहुचे हैं सलीब बारिश हुई है तो दिखाना तो ही काम हो रहा है जंता को जमीन पर दिख रहा है कि क्या कुछ हुआ है तमाम दावे तमाम टेक्नोलोजी तमाम बड़े-बड़े बजट और कंस्रक्शन की कलाई खोल जाती है मुंबई की पहली बारिश में लेकिन मुंख्यमंत्री साथ उन्ले वो पहुचे कंट्रोल रूम, जानने के लिए कि आ क्या काम हो रहा है समझ मैं नहीं आता कि मुंबई में मंत्री ची को एक ही दिन में सबखुद समझ में आ गया होगा कै कैसे पूरा का पूरा subscribe । या फिर तस्वीरे जो हैं ये दिखाने के लिए बहुत जरूरी है कि भे देके हम काम कर रहे हैं हम चिंतित हैं क्योंकि वहाँ पर कंट्रोल रूम में इन तस्वीरों को देख कर क्या कुछ मुख्यमंत्री जी हासल कर लेंगे ये एक बड़ा सवाल मुंबई कर जो परिशान हो रहा होगा दफ्तर नहीं पहुंच पाया होगा इस ट्राफिक में फसा होगा वो जरूर पूछ रहा होगा कि भाई आप हमसे टेक्स वसूलते हैं तमाम चीज़ें होती हैं लेकिन इस कंट्रोल रूम में आप जा रहे हैं तस्वीरे देख रहे हैं तस्वीरे तो आप टीवी पर देख लिज़े हर जगे तस्वीर उपलब्द है और आपके पास तो सीधी डारेक्ट पहुत सकती है आपके आफिस में आप वहाँ पर जाकर अधिकारियों के बीच में सिर्फ एक इमिज पोस्टरी अगर हम कहीं उसके अलावा कर क्या रहे हैं अगर वाकई में आप इसको लेकर संजीदा होते तो शायद पहले बैठके होती वो बैठके जो आने वाले चुनावों को लेकर हो र इसमें कोई राजनीती ना लाए यह राजनीती करने का समय नहीं है यह लोगों को मदद करने का समय है अभी लोगों को जहां फसे उनको रेस्क्यू करने का समय है रोड का पानी कम करने का समय है और इसमें सभी लोगों ने मिलकर काम करना चाहिए राजनीती के लिए बहुत विशह यह राजनीजी का विशह नहीं है और बारिश इतनी तेजगिरी है तो यह तेजगिरी बारिश गिरी है यह इससे पहले जो आज हम लोग उपाय कर रहे हैं दो साल में शुरू किये वो तो पहले होने चाहिए थे इस साथ स्थी पी माइक्रो टर्नलिंग ओलिंग पॉं है आज जो होल्डिंग पॉंड के वज़े से मिलन सब्वें हिंद माता अंदेरी का इसमें आभी आप देखो हमेशा पानी रहता था आज उदर पानी नहीं होल्डिंग पॉंड के वज़े से ट्रेन के नीचे माइक्रो टर्नलिंग पहली बार हुआ है यह भी देखो ना कि पहले पहले कितने साल पहले होना चाहिए था हम लोग उसके उपर आरोप लगा रहे हैं जब हमारे पास मौका आया तो हमने शुरू कर दिया और इसके वज़े से बारिज गिरने के बावजूद भी इतने तेजी से डिश्चार्ज भी हो रहा है इसको भी मानना चाहिए प् बहुत असानी से ब्रेम लगा दें ऐसा मुम्किन नहीं है ये बेनेफिट ऑफ डाउट आपको शायद ही मुंबई की जंता दे पाएगी वहराल मुंबई में किस तरह बारिश का हाल बेहाल है तस्वीर लगातार आपको दिखा रहे हैं आप वकोला इलाके की तस्वीर वकोला से क्या रिपोर्ट लेकर आए हैं आप खुद देखें इस वक्त मुंबई के अलग-अलग इलाकों में लगातार मुसलाधार बारिश हो रही है और तस्वीरे इस वक्त आपके सामने हैं मुंबई के वकोला पुलिस टेशन की आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहां पर पानी जो है वो पैरों तक भरा हुआ आपको नजर आएगा वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि लगतार रुक रुक कर जोरदार बारिश हो रही है जिसके चलते मुंबई के कई इलाकों में इसी प्रकार की तस्वीरे देखने को मिल रही है और आप देखिए कि किस तरह से बाइक जो है वो आपको जलंग न होती नजर आएंगी दूसरी तरफ और आपको नजराएगा से पुलिस की गाडिया यहाँपर वो पानी मटकी हुई है, आपको गाड़ियां गिरी हुई नजर आएंगी वहीं आपको सीधा पुलिस टेशन की तस्वीरे दिखाते हैं लेचल के कि आप देखे पुलिस टेशन में इस वक्त जिस तरह के हालात बने हुए है आप देखे मेरे वीजो जनरलिस से मैं कहूँगा कि वो पीछे की तस्वीरे दिखाएं आपको आप देखे इस वक्त पुलिस टेशन के पास जो आम रास्ता होता है जो मुख्यत और का जो द्वार होता है उस जगे पर आप देखिए पेड गिर चुका है वहीं दूसरी तरफ पुलिस टेशन के अंदर तक पानी भर चुका है जिस तरह से बीमसी के दावे होते हैं हर साल कि उन्होंने जल निकाय के लिए जो विवस्थाएं की हैं वो एक बार फिर से अधूरी नजर आ रही है और यही कारण है कि अब लगतार मुंबई करों को तकलीफ हो रही है जैस इस वक्त जलमगन हुआ पड़ा है आपको सीधा पुलिस टेशन की तस्वीरे दिखाते हैं आप देखिए कि किस तरह से यहां पर जो परिस्थिती है यह अपने आप में इस बात को जाहिर करती है कि किस तरह से बीमसी अपने काम में पूरी तरह से असफल नजर आ रही है आ और क्या अंदर तक पानी चलागे अभी धीरे-धीरे कम हो रहा या पानी और बढ़ता जा रहा है तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि खुद यहां पर जो अधिकारी है उनका भी यही कहना है कि पानी जो है वो लगतार बढ़ता जा रहा है और इसी प्रकार की तस्वीरे अल मुंबई में जोरदार बारिश हो रही है और जिस तरह से दावे किये जाते हैं कि मुंबई में जल निकाई के लिए जो विवस्था है वो पूरी कर दी गई और उसके चलते इस साल मुंबई करों को कोई परिशानी नहीं होगी और ये बात पिछले कई सालों से हम बीमसी और सुनते आ रहे हैं लेकिन अब जिस तरह के यहां पर हालाद बने हुए हैं उसके बाद हम साफ तौर पर यह कह सकते हैं कि अब फिलहाल जो है पूरी तरह से कारे विवस्था कारे प्रणाली अपने काम को करने में असफल है वकोला बीमसी के करमचारी हाउसंग सुसाइटी में पानी भढ़ने के बाद ग्राउंड पर पहुंचे लागातार अनॉंसमेंट के जरीर लोगों को अलर्ट किया जा रहा है पानी निकासे के कोशिश हैं लेकिन कुछ घंटों की बारिश ने पूरे लाके को डुबो कर रख आप बीमसी से हैं यह पुलिस ने बुलाया होगा आपको इनफॉर्म किया है यह क्या हाला आते हैं अभी फिलहाल बताईए और बाकी जगों के क्या हाला पानी बारिश के वज़े से जादा है और यह मिटी नदी में जाता है बाजू के नाले में वो नाले का लेवल है ना इसको प्रोन कर अश्याइब यहां जाएगा जब यह पानी काम हो जाएगा यह सिस्टम की बात की जगों पर भी अइसे ही हाल आते हैं बारिश का पानि यह फिलहाल मोटर वागर्या यहां पर लगा दिये गाये लोगों की सुभधाए के लिए वह कब तक पानी निकल जाई मतलब सारा बीमसी की तरफ से सारी चीज़ें यहां अभी पहुंच रही हैं हम सुभै से ही देख रहे हैं कि काफी जादा ट्रैफिक देखने को मिल रहा है चुकि आज सोमवार का दिन है यह भी बताइए कि कितनी मोटर्स अभी फिलहाल यहां लगाया जाएंगे वह साब हालात का जायजा लेने के लिए आये हुए हैं लोगों से अपील की जा रही है चुकि जिस तरह की यहां परिस्ति बनी होई है उसके बाद इस रास्ते को बंद कर दिया गया है और मुंबई के अलग अलग हिस्सों में फिलहाल इसी प्रकार के हालात है अब देखना यह होग कि कब तक यह जल सतर नीचे जाता है और उसके बाद कब तक विवस्ता जो है वो सुचारू रूप से चलती है तो आज मंडे मॉर्निंग ब्लूज के साथ साथ मॉंसून यूज से भी मुंबई बालों को दो चार होना पड़ा है और मुंबई के हर इलाके की तस्वीर का मु लोगों के लिए सांचा क्रूज अलाके में भी परिशानियों का सबब बना आप तस्वीर कहीं की उठा लीजे कमोबेश एक जैसी तस्वीर में लेगी बस कहीं पानी घुटनों तक है कहीं कमर तक आ जाता है तो दिक्कत हर जगा एक जैसी है मुंबई इस वक्त वाटर लग इलाकों से जिस तरह की तस्वीरे आ रही है खासकर आपको बता दें कि रेलवे के उपर काफी जादा असर पड़ा है इसके अलावा जो उडाने है वो भी कई रद कर दी गहीं है और लगातार अलग अलग जो एयरलाइन से उनकी तरफ से भी यह अपील की जा रही है कि आप निकलने के पहले अपने शेडियूल को चेक कर लें अगर आपकी फ्लाइट कैंसल हो रही है तो आपको पहले इस बात की सूचना दे जाएगी लेकिन जिस तरह से कल रात से ही लगतार मुंबई के अलग-अलग इलाकों में जोरदार बारीश चल रही है उसके चलते सभ पर इसका असर पड़ा है फिलहाल जिस तरह की तस्वीरें मुंबई के अलग-अलग इलाकों से निकल कर सामने आ रही है इसके बाद एक बार फिर से हम यह कह सकते हैं कि BMC का प्रशाशन पूरी तरह से पानी की जो समस्या है खास तोर पे हर साल जो हम तस्वीरे दिखाते है वो इस साल भी कुछ अलग नहीं है दावे वही की पानी की समस्या से निप्टारा के लिए हमने 400 से जादा अलग-अलग मोटर्स लगाए हैं कई जगों पर पंपिंग की सोविधाये हैं लेकिन उसके बावजूच जिस तरह की तस्वीरें निकल कर सामने आ रही है हम एक बा से सवाचार मीटर उची लहरे उठीं वो भी अब पानी के फ्लो को अंदर की तरफ जाने से रोकेंगी ड्रेनिस सिस्टम के लिए मुसीबत का सबब बनेंगी मरें ड्राइव पर हाई टाइड की तस्वीरों के साथ समीर की रिपोर्ट देखिए समंदर के पास खड़े मरें ड्राइव का पूरा इलाका है देख सकते हैं कि 4.40 मीटर उची लहरे उठने का अंदाजा जो है वो वेक्ट किया गया है जिसके चलते पुलिस प्रशासन है यहाँ पर मुस्तहदी से तैनात है वो लगातार यहाँ पर आने वाले जो लोग है य यहाँ से उनको थाने की कोशिश कर रहा है कि जो ब्रशासन के स प्रशासन है वो आलेकिसजोर निश्ली इलाकों में जलजमाव की स्तिती हैं प्रे जहें लगबर जो इंत्रल कि मीटर उची है पीर फूरा वक्त है और ऐसे में अगर मूसला धात बारिश इसे तरह से जारी रहती है तो निचले इलाकों में जल जमा होना निश्चित है भारी बारेश और हाइटाइट मिलकर कैसे मुंबई का जीना मुश्किल कर रहे हैं वो फिलहाल बंद कर दिया गया है और उसके पीछे वज़े है समंदर में उठ रही उची लहरे इस वक्त 14 से 15 फीट उची लहरे समंदर में उठ रही है पहले ही बताया गया था मौसम विभाग की तरफ से कि आज हाई टाइड है और 4.40 मीटर उची लहरे जो है वो समंदर में उठ नी है कि कहीं कोई पुलिस की बात न मानकर समंदर की तरफ जाता है और परिशानी में फसता है तो उसे परिशानी से निकाला जा सक्या है शोर समंदर से हो रहा है वो परिशान करने वाला है और अगले 24 घंटे तक मुंबई में जिस तरीके से मौसम विभाग ने अनुमाल लगाया है कि बरसात होनी है बरसात के दोरान आप ये भी कहा गया है कि बहुत जरूरी न हो तो घरों से बाहर न निकले उन सब के पीछे समंदर में उची उठती हुए लहरे क्योंकि जब लहरे उठती हैं तो शहर का पानी समंदर में जा नहीं पाता है और जगा जगा पर आपको जल जमाओ की स्तिती देखनी पड़ती है जल जगा जगा ट्राफिक जैम की स्तिती जो है वो देखनी पड़ती है चलिए तो चौपाटी जो है वहाँ पर हाई टाइट के चलते और भारी बारिश के बाद बंद कर दी गई है तो लोग जो है फिलाल मौनसून का मज़ा अपने घर में बैठ कर ही उठाएं यह अपील की है बच्चों के स्कूलों की चुटियां जो है वो कर दी गई है साथ ही अपील की गई है कि जहां तक संभव हो घर से ही वर्क फ्रॉम होम की फैसिलिटी अगर मिल सके तो लें और अगर जरूरी ना हो तो बाहर ना निकलें तो यहनी आम आदमी एड़्जस्ट होगा मुंबई का मॉनसून यूही मुंबई को वाटर लॉगिंग के समस्या से हर सा दोचार कराएगा अंधेरी सब्वे की तस्वीर भी आपको दिखा देते हैं अंधेरी सब्वे है आप देखिए किस तरह से अंधेरी सब्वे एक बार फिर से डूब गया है सब्वे में समंदर जैसी लेहरें जो हैं आपको ओटती हुई नजर आएंगी और जो पूरा का प दी उत्वान हो गय है